नमस्ते आज हम जानेंगे कि वो कौन-कौन से योगा अभ्यास है जो आपके थायराइट के लिए उपयोगी है उन्ही योगा अभ्यासों को हम एक क्रम में करेंगे, सिक्वेंस में करेंगे तब जाकर हमें इसका लाव होगा देखे थाराइड के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें ये बताया है कि थाराइड किन कारुनों से होता है वो कौन-कौन से हार्मोन है जिसके स्टिमलेट होने से आपका थाराइड इंबैलेंस होता है T3, T4 अगर उसकी अधिकता हुई और TSH की कमी हुई तो कौन सा थाराइड होगा T3, T4 उसकी अगर कमी हुई और TSH की अधिकता हुई तो कौन सा है हाइपो है, हाइपर है इस पूरे वीडियो को अगर विस्तृत में आपको जानना है तो आप लिंक जो दिया गया है उस पर क्लिक करें और जाने कि थाराइड कैसे होता है कौन-कौन से वो lifestyle changes है, food है जिसको हम अपनाएं तो वो बहतर हो Now, today we are going to talk about कि वो कौन-कौन से आसन है जो आपको थाराइड के लिए उपयोगे हो गया देखे थाराइड कंट प्रदेश में एक ग्रंथ होता है जिसके inactive होने से, imbalance होने से ये समस्या होती है Weight का बढ़ जाना, या weight का कम होना, साथी साथ बालों का गिरना, या फिर शरीर में energy का कम होना ये सारे लक्षन जो है वो थाराइड के है, थाराइड एक बहुत बड़ी समस्या बनती होई, बनती जा रही है हमारे देश में और हमको समझना होगा कि इन पर कैसे निजात पाया जा सकता है, योगा, one of the best way to overcome थाराइड तो हम इन चीजों के लिए योगा का अभ्यास करते हैं, सीधी, सबसे पहले अभ्यास के लिए हम क्या करेंगे, table and top की position पर आएंगे हम सबसे पहले अभ्यास करेंगे, वो है मर्जरी आसन का, मर्जरी आसन में इस तरह से table and top की स्थिती रहेगी अब दोनों पंजों को फेला लिया, सांस लेते हुए अपने head को उपर करें, अपने कमर को नीचे करें, arch करें सांस छोडते हुए आप अपने head को नीचे करें, कमर को उपर करें, hunch करें सांस लेते हुए आपने अपने कमर को नीचे किया, हेड को उपर किया सांस छोड़ते हुए आपने अपने कमर को उपर किया, हेड को नीचे किया सांस लेते हुए आप अपने कमर को नीचे करें, हेड को उपर करें इसे हम कहते हैं मर्जरिया आसन इंग्लिश में हम इसे कहते हैं cat and camel, cat cow और इस आसन को कम से कम 6 से 7 बार करें दूसरी आसन की तरफ हम बढ़ेंगे दूसरा आसन है जिसमें हम दोनों elbow को ये देखिए हम अपने पंजे के पास में रख दिया शरीर की स्थिती बनी हुई है आपका knee और hip एक लाइन पे हो आपका ये ना हो कि hip पीछे चला जाए या आगे चला जाए इस स्थिती पर ध्यान दीजे आपके दोनों knee जो है समान दूरी पर हो धीरे से आप अपने elbow को head को floor पे डाल दे और यहां रुकें और आप पाएंगे कि कितनी अच्छी तरह से आपका blood flow जो है वो head की तरब जाएगा जिसकी वज़ा से आपको बहुत रहात मिलेगी now be there in this position for a while आप 5 count के लिए बने रह सकते हैं इस पेस जिनको भी comfort है अगर जिनको दिक्कत है तब जाकर आपको इस आसन का लाब मिलेगा धीर से वापस आए धीर से आप इस तरह से वज़ा आसन की स्थिती में बैठ सकते हैं वज़ा आसन में बैठने के बाद हम सशांक आसन की तरफ बढ़ेंगे जो आपके thyroid gland को stimulate करेगा दोनों नी को धीर इसे फैला दें और दोनों हाथों को इस तरह से सीधे ले जाते हुए आसन में रुकें ठहरें इस तरह से आपको जो है इस आसन का पूरा लाफ मिलेगा इसमें भी कोई जोर जबर्दस्ती ना करें इस तरह से बने रहें आसन में आप देख सकते हैं कि बॉडी कितने अच्छी से स्ट्रेच हो रहा है कुछ काउंट के लिए हापे बने रहें और धीरे से वापस आ जाए अगर आप इस तीन से चार आसन को ही करते हैं तो आपके पाएंगे कि आपके स्पाइन खुलने लगी है आपका blood flow chest की तरफ जाने लगा है आपके कंटपदेश जहांपर thyroid gland है उसका stimulation स्टार्ट हो जाएगा और वहां से आपके हार्मोन जो है वो balance होने चालो हो जाएगे नेक्स्ट आसन अधो मुखशवान आसन तो हम लोग table and top की स्थिती में आ गए यहां से सांस लेते हुए आप अपने दोनों नी को उपर उठाएं हिप को उपर करें और इस स्थिती में बने रहें ना शुरुआती दोर पे आप अपने थोड़े से हिल को उपर उठा सकते हैं विच इस comfortable अगर आप ज़्यादा comfort हैं तो दोनों आप पंजे को पेरो को दवा सकते हैं और अपने हिप को उपर करके इस स्थिती में बने रह सकते हैं कुछ देर जैसा भी comfort हो अगर आपको comfort नहीं है तो थोड़ा सा आप हिप को उपर उठाएं नी को bend रखें और इस स्थिती में रहें चार से पांच काउंट पर रहने के बाद धीरे से अपने नी को ड्रॉप करके वापस आ जाए तो ये है sequence for the thyroid thyroid के अभ्यास के लिए कौन कौन से आसन है अब हम next आसन के और बढ़ेंगे जो आसन आपके thyroid gland को activate करने में stimulate करने में help करता है, मदद करता है तो next आसन है भुजंगासन, भुजंगासन के लिए हम पेट के बल लेड जाएंगे सास लेते हुए चस्ट को धीरे से उपर उठाए सास छोड़ते हुए धीरे से नीचे जाए second round करें, सास लेते हुए धीरे से चस्ट को उपर उठाए सास छोड़ते हुए धीरे से नीचे आए फिर से सास लेते हुए चिस्ट को उपर उठाए जितना comfort हो उतने ही उठाए अपने shoulder को कानों से दूर रखें जितना हो सके shoulder को इस तरह से ना मिलाए इस इस्तिती में आपका आसन जो है वो सही नहीं होगा we have to see the alignment which is very important keep your shoulder away from your ear and slowly धीरे से आप चिस्ट को उपर उठाए आप देख सकते हैं मेरा कंदा दूर है तब जाकर आपको इस आसन का लाभ होगा सास छोड़ते हुए नीचे आए तो यह अभ्यास हमने किया छे से साथ बार दोनों हाथों को मकर आसन मकर आसन की स्थिती में रिलाक्स करें अब हम करेंगे उस्टरासन उस्टरासन में हम इस तरह से नी पे बैठ जाएंगे अगर आपने देखा होगा तो नी जो है वो पैल्विस के लाइन पे है नी जादा आपका फैला नहीं है इसे pelvis के line पे रखें, ठीक है, इस तरह से हम camel post की स्थती में आएंगे, दोनों पैरों के पंजों के खोल लेंगे, दोनों हाथों के कमर पे रखा, और धीर इसे अपने कमर को सामने push करते हुए, आप अपने head को very gently move कराएंगे, इस तरह से, फिर से मैं वही कहूंगा, कंठ प्र इरे से अपने neck को bend किया, एक स्थिती यह भी है, दूसरी स्थिती जिनको comfort है, वो अपने हाथों को अपने heels पे भी रख सकते हैं, और इस तरह से move करा सकते हैं, और अपने chest को सामने forward करके, hold कर सकते हैं कुछ देर तक, अब आप देखिए, आपको क्या comfort है, ये comfort है, तो ये वाला कर ये, यहाँ पर आपने दोनों हाथों को रखा, और इस तरह से, दोनों आपको फाइदा करेगा, पांच count के लिए रहें, और आप आएंगे कि उस तरह आशन में पांच रहने के बाद, वापस फिर से हम आशन म पोज करना ही करना है, जब कभी भी हम वापस उस्टरासन करें, तो उस्टरासन के बाद ये पोज जरूर करें, क्योंकि ये counter पोज है, किसका उस्टरासना का, camel पोज का, तो आपकी जो spine है और neck है, उसको रहत मिलता है, now next आशन जो हम जाएंगे, जिसे कहते हैं, सेतु आशन में हम लेट जाएंगे, पीठ के बल, धीरे से वापस हम पीठ के बल लेट गए, now सेतु बंधा के लिए हम दोनों पैरों को इस तरह से band करेंगे, band करने के बाद धीरे से कमर को उपर के उठाएंगे, और मैं चाहूंगा कि इस आशन को थोड़ासा closely देखें, तो आप और अच्छे से पता चले कि यह आशन में आपका कमर, दोनों हाथों को आप चाहें तो इंटरलॉक भी कर सकते हैं, या खोल के भी रख सकते हैं, दोनों ही comfortable हैं, बट इस पाइन को इस तरह से उठा के जितना हो सके उतना रखें, जिनको comfort नहीं है, वो block का इस्तमाल कर सकते ह मेरे पास दो block है, मैं इन दोनों block को अपने hip के नीचे इस तरह से रख दूँगा, और दोनों block को hip के नीचे रख के मैं इस स्थिती पे बने रहूँगा अराम से, आप चाहें तो थोड़े कमर को उपर भी उठा सकते हैं, आप की उपर है कि आप कैसे इस चीज़ों को कर सक सकते हैं, और आप पाएंगे कि आसन आपको बहुत ही ज़्यादा, रिलाक्स करके देगा, कुछ देर तक यहां रहने के बाद, अपने धीर इसी कमर को उपर उठाएं, अगर आपके पस block नहीं है, कोई बात नहीं, आप तकिया का भी इस्तमाल कर सकते हैं, और तकिया को भी करेंगे, नी को अपने हेड की तरफ लेके जाएंगे, और देखेंगे कि कमर उठें, दोनों हाथों को इस तरह से रखा, और धीर इसे दोनों पैरों को सीलिंग की तरफ, देखिए, जिनको भी दिक्कत है इस स्थती में ना आने की, वो क्या कर सकते हैं, उसका भी मैं उपा बताऊंगा, तो अब जितने देर इस आसन पे रह सकते हैं, रुके, ठहरे, और फिर धीर, ऐसे नी को बैंड करते हुए, यह देखिए, इस स्थती में रहे हैं, और फिर वापस नी को बैंड करते हुए, अपने हिप को नीचे लिया है, अब जिनको भी दिक्कत है, वो क्या वाल पे रख लिया, वाल पे रखने केबाद, मैं अपने दोनों पैरों को इस तरह से दबाओंगा, और मेरा कमर उठते जाएगा, जैसे कि आप डेख सकते हैं, इस तरह से, यह देखी, दोनों पैर मेरा वाल पे है, और मैंने उठाखा के रखा, इस इस इस्तिती में बने यह बहुत आसान तरीका है झिए किया जा सकता है जिनको शुरवाती दोर पे, बजन जादा होने से कमर उठता निए एक पैर को आप इस सीथा कर सकते हैं फिर वापस उसे डिवाल पे रख सकते हैं दूसरा पैर सीधा रख सकते हैं यहां तक कि अगर आपको लगे क्योंकि दोनों एल्बो जो है आपकी जमीन पे है आपने हिप को अच्छे से अपने पाम पे होल्ड कर रखा है तो आप चाहें तो एक पैर और दूसरा पैर इस इस्तती में भी बन सकते है लेकिन अगर आपके आपका वजन ज़्यादा है और आपके कमर पे प्रेशर आ रहा है तो आप इस इस्तती में रहे और फिर धीरे से वापस अपने कमर को क्योंकि दोनों पाव आपका दिवार पे है नीचे ले आए तो एक सहाज इस्तती है जो कि ये आशन को किया जा सकता है और इसे आप प्रैक्टिस करेंगे तो बिल्कुल हो जाएगा चलिए अब हम करेंगे मतश्यासन की ताहरी देखिए ये आशन भी एक सरवांगासन का काउंटर पोज है और सेतुबंधासन सरवांगासन उसके बाद हमको मतश्यासन करना है जिसमें आपके थायराइड ग्लेंट अक्टिवेट होते है करना क्या देखिए दोनों पाम को आप अपने हिप के अंदर ले लीजिए इस तरह से देखिए मैंने दोनों पाम को हिप के अंदर ले लिया पाम फेसिंग टूर्स दी फ्लोर और इस तरह से रखने के बाद दोनों पैरों को सीधा रखा एल्बू की साहता से आप अपने चेस्ट को ऊपर उठाएं ये इस तरह से और आप अपने हेड को आपके आपका हेड को इस तरह से जमीन पे रखें फ्लोर पे रखें आपने एल्बू की साहता से उठा के रखा है ये देखिए इस इस्तिती में बने रहे हैं ये बहुत ही जादा सहायक होगा थाराइड गलेड के लिए आप चाहें तो पेरों को भी उठा सकते हैं आपका जितना कमफर्ट हो या फिर चाहें तो नीचे रख सकते हैं अगर पैरोग उठागे भी रखेंगे तो भी comfort है पांस से साथ count रहें और फिर धीरे से वापस आ जाए वापस आने के बाद पूरे शरीर को शवासन के लिए relax करें पैरोग को फैला दे and relax your body completely just relax अब करेंगे हम उज्जाई प्रानायाम उज्जाई प्रानायाम में क्या होता है कि हम अपने कंठ प्रदेश को contract करते हैं सांसों का लेना और शोड़ना जारी रहता है जिसे एक soothing ocean की आवाज आती है अगर मैं आपको उधारन तोर पर कहूं तो आप समझे एक आपको mirror आपके face के सामने रखा और आप सांस छोड़ेंगे यू समझ लीजी कि ये mirror आपके सामने है अब इस mirror को आपको foggy बनाना है तो foggy बनाने के लिए आप क्या करेंगे? mouth open करके बस इसी तरह का आवाज आएगा उज्जाई में आपके कंठ प्रदेश से तो हम उज्जाई प्रानायाम करेंगे कुछ round के लिए आखे बंद किया लंबी गहरी सांस ली सांस छोड़ा लंबी गहरी सांस ली तो इस तरह से आप उज्जाई ब्रीधिंग का अभ्यास करें कम से कम मिनिमम्म सेवन तू एट टाइम्स और तब जाकर आपको इसका लाब मिलेगा यह अभ्यास बिल्कुल जारी रखें मैंने एक वीडियो में बताया कि थायराइट ग्लैंट में कौन कौन से फूड आप ले सकते हैं यह कैसे आपके बॉड़ी में उत्पन्न होता है और कौन से योग आसन करते हैं जिससे वज़ा से आप थायराइट को क्योर कर सकते हैं तो इसी तरह से वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए मैं पूरी स्रिंखला में सारी वीडियो लेके आऊंगा जिसमें आराइट ग्लैंट, डायबेटीज और भी जो लाइफटायल डिसीज हैं उसके बारे में मैंने अच्छी तरह से आपको बताया हुआ है तो आप इस वीडियो को देखिए और आपको लगता है कि इनसे किस आपकी जानकारी बढ़ रही है तो आप और भी लोगों को शेयर कीजिए ताकि वो इसका लाब उठा सके तो थैंक्यू सो मच फर वाचिंग दिस वीडियो नमस्ते